अस्सलाम उलेकूल फ्रेंट्स मैं हूं तौकी राना और सबक चार में आप सभी का फैर मंदम हैं दोस्तो लेशन 4 में हम पढ़ने वाले हैं है और हैज की है और हैज का सही जूज क्या है हमें कैसे इसका इस्तमाल करना चाहिए इसके पहले कि मैं लेशन स्टार्ट करूं परसन की तरह होते हैं अगर आप से कौन कौन तो आप कहें यू दूसरा या एक सकेंड परसन और तीसरा के आप कह सकते हैं यह यह अगलम आदमी का नाम जानुडर का नाम परिंदा का नाम या किसी जगा का नाम तो थर्ड परसन में आते हैं, is she it, या किसी इंसान का नाम, या जानवर का नाम, पिड़ा का नाम, परिंदा का नाम, या फिर किसी जल्गा का नाम, ये होते हैं परसन, परसन तीर तरह के होते हैं, I, V, पहला, यो दूसरा, बाकिसर, तीसरा, इस बात को आप याद रखेंगे आए अबलेशन की शुरुवात करते हैं, तो फ्रेंड्स चरिए सीखें, किस नाउन या प्रो नाउन के साथ है का यूज करना है, और किस नाउन या प्रो नाउन के साथ हैज कर यूज करना है, है का यूज फर्ष्ट परसन यानि आई वी के साथ या जाता है, है का यूज स चाने कि एसे Noun जो एक से जादे। जबकि है का народ करना है। कि एक आदमी का नम, किसी एक जानवर का नम, कोई एक लड़का तो हैड़ का पर यूज्ट होता है और सिर्फ हड़ परसन के स्पिलर नमबर के साथ होता है किस्ञ़ मया हो और अक्तितन उषिदी होता है यानि एक से ज़्यादा के लिए किया जाता है जबकि हई का यूज बस हड़ पर्सन का सिग्लर नंबर है। किसरा हो अकेदा हो। तो हम हज का यूज करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स इसको translate करते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ कि Translation का दाम कितना आसान होता है। पानी पीओ च्छानके उस्ताद बनाओ जानके अगर आपने उस्ताद समझ बुचकर नहीं बनाया तो फिर काम्याभी आपके पास वही रही सकती चड़िए च्रांसलेट करके दिखाता हूँ मैं एग खुशूरत का रखता हूँ कैसे च्रांसलेट करेंगे जो वर्ड सबसे पहले वसका अंगरेजी सबसे पहले रिखेए जोट बाद में उसका अंगरेजी जिसरे नंबर पर यह अगर आप ऐसा करेंगे तो आपके सेंट्रेस कविन गलत नहीं होगा, पहले मैं मेनिक किलिए करा दू, मैं को अंगरेजी में I कहते हैं, एक खुशूरत का beautiful, कार को तो कार ही कहते हैं, और रखता हूं का अंगरेजी have या hedge, I, V, U और किसी plural noun के साथ have का use होता है, और किसी similar noun या किसी it के साथ hedge का use होता है, चलिए इसे translate करते हैं, मैं को अंगरेजी में कहेंगे I, रखता हूं यानि have, मैंने पहले और दूसरे नमबर के अंगरेजी लिख दिया, अब विच में तिसरा नमबर है, मैं उसका अंगरेजी दिखने जाला, एक का अंगरेजी a, और सूरत का अंगरेजी beautiful, और car को अंगरेजी में कहते हैं, car, I have a beautiful car, और ये translate हुआ, आइए दूसरे वाले को भी translate करते हैं, सबसे पहले बाद वाला का अंगरेजी दूसरे नमबर पर, और जो वर्ट बीच में हैं, उसका अंगरेजी इसरे नमबर पर, आपको अंगरेजी में कहते हैं, you, और रखता हो का अंगरेजी होगा, have, और एक अच्छा घर, एक का अंगरेजी a, अच्छा का अंगरेजी होगा, good, और घर को अंगरेजी में कहते हैं, house या home, you have a good house, आप एक अच्छा घर रखते हैं, और ये भी translate आईए कुछ एक्जामपल और देखते हैं ताकि कंसेप्ट आपको अच्छा से समझ में आ सके चलिए इसे में ट्रांस्वेट करते हैं उसके पास एक लाज सारी है दूसरा वाक्या है मेरे पास एक नेक दोस्त है और तीसरा है हम लोगों के पास सब्र है चलिए एक एक करके ट बनालू उस कांगरेजी होता है ही अगर हमने किसी मुजबकर को समझा है तो अगर हमने किसी मौनस को समझा तो सी का यूज करें है और पास है कांगरेजी है होता है इस पास को यहाँ पे रहना चाहिए लेकिन सेंटेंस की बनावट के हिसाब से यहाँ पर आ गया है जैसा कि आप पिछले वाले sentence में गौर किये कि रखता हूं या रखता है, है कब अगल में रखता आ रहादा, फिर कोई बात नहीं हम यहीं समझेंगे, यह पास यहाँ पर है, ओके, एक कांगरी जी ए लाल कांगरी जी रण और साड़ी को साड़ी कहते हैं, तो चलिए फिर translate करते हैं, सबसे पहला वाला कांगरी सबसे पहले दिखिये, पास है, मिला कर होगा दो नमबर, और बीच में जो है उस कांगरी जी तीसरे नमबर पर, उस यानी शी, हमने उसको फीमेल Sampjo mo Anas मैंने अपको पहले ही बताया कि He, Sik It के साथ Has का यूज होता है और A का अंगरीजी a, लालका अंगरीजी red और sarhi का अंगरीजी होगा stali और ये translate हुआ आइए दुषरे बाले को translate करते हैं पहला वाला कांगरेजी सबसे पहले लिखे, मेरे का आई और बाद वाला कांगरेजी दूसरे नमबर पर, पास है, कांगरेजी होगा है, अब जो बीच में उसकांगरेजी तीसे नमबर में लिखे, एक कांगरेजी एक, नेक कांगरेजी जेंटल, और दोस्त कांगरेजी होता I have a friend, F R I E N. Friend. I have a gentle friend. आए थिसरे वाले को भी translate करते हैं, हम लोग सबसे पहिला वाला तर ग्रेजी एक number. Pass है, दो number, और सब्र के अंगरेजी होगी, तीन number. हम लोग का अंगरेजी में कहते हैं, we, Pass है का अंगरेजी होगा, have, और सब्र को English में कहते हैं, presence. We have presence. और मेरा जुम्ला ट्रांसलेट हुआ आईए इसे ट्रांसलेट करते हैं हमारा सेंटेंस है मैं या पास चार अवलाद है मुझे इसका ट्रांसलेट करना है मानीजिए आपको कवाईद नहीं आता ओडा भी नहीं आता बेलकुल नहीं आता ओकिए Jakarta बात नहीं मैं आपको ऐसा ट्रिक बताऊंगा फ्रेंड्स कि बड़े आजानी से आप उर्दु वाले सेंटेंस को ट्रांसलेट कर लेंगे कैसे करना है जो वर्ड सबसे पहरे है उसका अंगरेजी सबसे पहरे लिखना है बादवाला सब का अंगरेजी दूसरे नमबर पर और जो वर्ड बीच में उसका अंगरेजी इसके नमबर पर यह पास जो दिख रहा है उसको यहाँ पढ़ोना चाहिए था यहाँ पढ़े सकते करते हैं pass है, लेकिन sentence की बनावट के हिसाब से उधर की सल गया है, पर don't worry, आप समझे की pass यहां लिखा हुआ है, ठीक है, आए translate करते हैं, मेरे का अंगरेजी I, और pass है का अंगरेजी होगा have, और 4 का अंगरेजी होगा four, और अवलाग का अंगरेजी में कहते हैं sons, I have four sons, आये दूसरे वाले को Translate करें, सबसे पहले बाद का अंगरेजी दूसरे नमबर पर और उन लोगन को अहरेजी में कहेंदु तर्वर और पास है का 1 अंगरेजी होगा AL और इस्डूआ एक, यानि एक और मुलाज्ब की अगरेजि रहती है ? चैस्वन्े और यह ट्रांसलेट हुआ उं लुगरों के पास एक मुलाजिम है लेहाए असवन्ट काईसे ट्रांसलेट हुआ ? जो वर्ड सबसे पहले उसका अंगरेजी सबसे पहले लिखा गया बादवले का अंगरेजी दुस्टे नमबर पर और बीच वाला का अंगरेजी तीस्रे नमबर पर चलिए इसे translate करते हैं मेरे पास अमन है जो बर सबसे पहले उसका अंगरेजी, सबसे पहले लिखिये, बाद वाला का अंगरेजी तूशे नमबर पर, और बीच वाला का अंगरेजी तीसे नमबर पर, मेरे का अंगरेजी आई, और पास है का अंगरेजी होगा है, और अमन तो इंग्लिश में कहते हैं, और आप ने इ और आपने इसको भी translate किया, आईए, लास्ट वाले को translate करते हैं, उसके पास वक्त है, सबसे पहले लिखियेगा, बाद वाला का अंगरीजी दूसरे नबर पर, और बीच वाला का अंगरीजी इसरे नबर पर, उसके पास यानी ए, और पास है यानी है, यहां पर गौर करिए, इस पार हमने हैज का यूज किया है क्यों किसी इट या किसी स्यूलर नाउन के साथ हैज का ही यूज होता है और वक्त को अंगरीजी में करते हैं टाइम, उसके पास वक्त है और ये ट्रांसलेट हुआ तो फ्रेंड्स मेरे वीडियो आपके लिए कितना हिलफुल है कमेंड में जरूर बताईएगा मैंने अभी तब जो भी लेशन पढ़ाया ये एक डेमो था जिसमें मैंने आपको आफ़ा मेटू सेंटेंस पढ़ाये अगर आपको लगता है कि मैं एक अच्छा उस्ताध हूँ तो आप वीडियो को शेर कीजिए ताकि मैं फुल कोर्स आप लिए लेकर आ सकूँ मैं आपको यकिन दिलाता हूँ फ्रेंड्स कि आप बड़े शांदार तरीके से अंग्रेजी सीखेंगे कम वक्त में क्योंकि मैं अंग्रेजी ट्रिक से पढ़ाता हूँ जिसकी वज़ा से अगर किसी को थोड़ा भी नोलेज नहीं है वो भी बड़े आसानी से अंग्रेजी लिखना पढ़ना और बोलना सीख जाता है तो मैं आपसे उम्मीद करता हूँ कि आप मेरे वीडियो को जादा से जादा शेयर करेंगे ताकि मुझे भी और वीडियो बनाने में दिल्चस्पी आये फिर मिलेंगे एक नए निसन के साथ एक नए वीडियो में तब तक के लिए अल्लाहाफिज